एक छोटे शहर से अपने डिन्स फॉलो करने के लिए एक लड़की बड़े शहर में आती हैं वहाँ पर वो लोगों की वज़े से चेंज होने का ट्राइक करती है पर ये चेंज उसके लिए डिंजरस बन जाता है आज की हमारी मुवी ये पॉजन आईवी का नेक्स्ट पार्ट है जिसका नाम है लिली मैंने पॉजन आईवी का फर्स पार्ट भी एक्स्प्रेंड किया हुआ है उसकी लिंग आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वैसे दोनों मुवीज करनी टेंड नहीं है तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखिए तो फिर भी आप इस वीडियो को देख सकते हो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चालता हो इसके बाद हमारी और एक मैन कारेक्टर जिसका नाम में लीली यह एक न्यू शहर में आई हुई हम देख सकते हैं उसकी सीटिय में उसे स्कूप नहीं था तो इसी वज़े से अब वो लॉस एंजलिस में आ चुकी है अपने पेंटिंग क्लास में जब वो पहुचती है तो वहां का टीचर डोनाल्ड है डोनाल्ड लीली से कहता है कि तुम टू विक्स लेट हो लीली कहती है एक फैमिली इमर्जेंसी थी इसी वज़े से वो क्लास जोई नहीं कर पाई इसके बाद एक क्लास वो स्टार्ट करती है इसी क्लास में हम देख सकते है कि हमारा औरिंग में गरेटर है जिसका नाम है ग्रेडिन क्लास के बाद लीली जब अपनी रहनी की जगा ठून रही थी तो ग्रेडिन उसे फिल से मिलता है एक दूसरे से प्रॉपर्ली इंट्रोडूस हो जाते है जहाँ पर लीली रहने वाली है वहाँ पर और और भी स्टूडन्स रहते है इसमें ग्रेडिन भी है ग्रेडिन फिर लीली को उसके स्टफ के साथ हेल्प करता है उसे सही से घर तक छोड़ देता है घर में आने के बा आते हुए है रात में उसे कुछ आवा जाती है तो की ःसंड़ोश ब करती है मधर कि जातीं है तर डाखने से तेको मदर लोग माइजां मिलें देना चाह कि तो मुझे भूलना जा इसलिए में सोण क्दीट मदर लिली से कहती है कि तुम यहां भी पेंट कर सकते थे उसे समझ में नयाता कि लिली यहां क्यों आई है इसके बाद इस रूम में लिली अपना सब सामान रख रहे थे वहां उसे एक बॉक्स मिला इस बॉक्स में एक लटकी की सब चीजे है उसके कुछ न्यूड फोटो उस सब लोग न्यूड पेंटिंग बना रहे थे यहां पर डोनाल लिली के पास आया उसका हाथ पकड़ गया कैसे करना है यह उससे सिखा रहा था उससे ड्रॉइंग के बारे में कुछ चीजे बता रहा था इसी क्लास में हम ग्रेडिन को भी देख सकते हैं डोनाल का लिली का हा रंग लेता है और पूरे क्लास के सामने उसकी इंसल्ट करता है लिली को इससे बहुत ही गुसा आ गया उससे गुस्से में वह आँसे चली गए वह जब अपने रूम में तो ग्रेडिन उससे मिलने के लिए उसने कहा कि तुम्हारे बारे में यह नहीं था यानि को लिली को परसनली हर्ट नहीं करना जाता था वो सौरी करकर बहुत से चला जाता है लिली को अपने रूम में एक लड़की का सब सामान मिला था इसमें जो डायरी थी यह लिली अब पढ़ने लग जाते है इसका सामान है उस लड़की का नाम आईवी है फर्स मुवे में हमारी जो लिखा हुआ है झेंपने लाइफ में चाहती है वह अपने बौडि देखकर वंदर करती है वह भी डिसारेबल बन सकती है लिए नीचे से एक नोट आती है इसमें लिखा हुआ है सबसले सानता है तुम्हेमें तुम्हें साक्ष में Scoreesta गारडन में कुछ भी नहीं खेलता मै Cathedral सी नहीं चाहता है लिली समझ या जाती है कि ग्रेड़िन नहीं लिखा हुआ था लिक्सी में दीऊ सकते है लेजा करते है वहां वर जाइक्षा करना है लेज युट आuiten को अच्छा करूंगा उसके बाद उसका ग्रेडिन का प्रोजेक्ट बहुत पसंद आता है ग्रेडिन लिली से पुछता है तुम दो विक्स तक गायब थे क्या हुआ था गयती है कि मैं जोटका था कोभी फैमिली इमर्जेंसी नहीं थे मुझे नहीं लगा था कि इतने अच्छे कॉलेज में मेरा एडमिशन हो ग्रेडिन कहता है तुम जैसी हो वैसी ब्यूटिफुल हो उसे कीस कर लेता है यह मेक आउट कर रहे थे पर लिली को ज़रा अनकमफटेबल महसुस हुआ तो वहां से वह चली गई रात में वो फिर से आईवी की डारी बढ़ती है इसमें उसने लिखा है कि वो इस मूवमें तो पुछता है कि आज शाम भी तुम फिर से मुझसे मिल सकती हो लिली उसे यह दी कि शायद आ सकती हो इसके बाद लिली अपनी युनिविशिटी में सब कुछ आर्ट वगरा देख रहे थे वाह पर उसका टीचर डोनाल भी आ गया तो लिली से पुछता है तुमने अपने हेर्स काट लिये एक तो तुम्हारी लाइफ में कुछ ट्रैजिक हुआ या कुछ एकसाइटिंग हो रहा है यह बात ही कर रहे थे तब लिली को एक चोटी सी बेटी है तो उसका खैल रखने के लिए लिली को एस वेबिसिटर उसने हायर किया है इसके बाद लिली को हम खेलत लिली को लिए तो लिली को लिए अगर तुम अपना आर्ट मुझे दिखाना चाहती हो उससे अच्छी तरीके से इंब्रू करना चाहती हो तुम मुझे आकर मिल सकती हो उसके कॉलेavor में ही एक जगा है जहाँ पर क्लास के बाद उसे मिलने के लिए गयता है लिली भी इस पर सोचने वाली है घर आने के बाद लिली अब अपने आपको चेंज करने के लिए अलग से कपड़े पहन दिया एक न्यू मेक और गरती है इसके बाद तो डोनाल से मिलनी करे जाती है वो उससे बुछती है यह मेरा नया लोग तुम्हें कैसा लगा क्या तुम्हें लगता है कि मैं अभी भी ब्यूटिफुल हूँ ग्रेडिन कहता है कि अफकोस तुम हमेशा ब्यूटिफुल ही रहोगी ग्रेडिन ने देखा था कि डोनाल लीली को घर चोड़ कर गया है तो बोचता है क्या उसके लिए कुछ तुम काम कर रही थी है क्या तुम दोनों की बीच में कुछ है उसे लग रहा था ग्रेडिन और लीली की बीच में कुछ है तो लीली क्लेर करती है वो कहती है कि मैं सिर्फ उसकी बेबी सीटर हूँ इसमें वरी करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है इसके बाद यह ज्रिंग वगरा करते है और एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है रात में लीली को एक सबना आता है जिसमें देखती है कि उसका नया रूप उसके पुराने रूप कर छोड़ कर जा रहा है यानि कि अब उसकी फुली ट्रांजिशन एक confident रटकी में हो रही है इसके बाद नेक्स दिन लीली अपनी पेंटिंग्स डोनाल को दिखाने के लिए जाती है डोनाल ले देखता है और उसे अच्छा लगता है और उसे अच्छा लगता है और उसे बहुत ही कौशस हो एक student की तरह एक artist की तरह यह तुमारी drawings नहीं है लीली कहती है तुम teach कर रहे हो हमारे work को judge कर रहे हो पर तुम खुद painting नहीं बना दे उसे बहुत ही hypocrite की तरह रगता है डोनाल कहता है आर्टिस बनने के लिए तुमें बहुत सारी चीज़ों को sacrifice करना पड़ता है एक बहुत ही hard journey पर जाना पड़ता है इसी journey पर मेरे साथ कुछ चीज़े हुए और इसी वज़े से मैंने उसे छोड़ दिया है वो actual में painting करने से डर रहा है लीली कहती है तुमें तुमारे fears conquer करने में help कर सकती हो अब डोनाल लीली को guide करेगा और लीली भी painting में डोनाल की help करेगी अब दोनों एक दूसरे को painting improve करने में help करने वाले है तुरान डोनाल एक canvas लेता है और लीली की painting मनाने लग जाता है यहाँ उसे nude होने के लिए कह रहा था कहता है कि artist बनने का ये भी एक part है लीली भी इसके लिए मान जाती है और उसके beautiful painting निकालता है इसके बाद लीली हमेशा डोनाल के पास जाती रहती थे ग्रिडेन को insecure फिल हुआ तो यह बात वो लीली से कहता है लीली कहती है तु वरी मत करो मैं सिर्फ work में busy हो हमारे बीच कुछ भी बदला नहीं है एक दिन लीली अपने अपने drawing कर रही थी तब उसके एक friend Bridget वहाई Bridget वही character है जो लीली पसंद नहीं कर दिया Bridget लीली से कहती है कि आज रात एक party है पर शायद तुम नहीं आओगे वो तुम्हारे type की नहीं है लीली इस पर चिड़ गई थी पर वो अपनी painting पर focus करती है इसके बाद बीजें डारेक्ली gradient के पास पहुचती है वो उसके साथ flood कर रही थी लीली ये देखकर बहुत गुसा हो गए वो फिर आज रात party में जाने वाली है उसने पुरी तरीके से अपना makeover किया वो smoke भी कर रही थी तो ये सब तानिया notice करती है कहती है कि तुम अपने साथ कर क्या रही हो पहले तो तुम ऐसी नहीं थी लीली उसकी insult करकर उसे वाह से जाने के लिए कहती है लीली फिर पार्टी माय वा एक आदमे ने मास पहना हुआ था लीली को लगा कि ग्रेडिन ही है उसने फिर उसे kiss किया फिर realize किया कि ग्रेडिन नहीं है उसके बाद ग्रेडिन उसके पास आता है और कहता है तुमारे आस पास कोई भी safe नहीं है उसे compliment करता है इसके बाद इस दोनों एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है यह जब साथ थे तो डोनल इन्हें notice करता है जब सुभा होती है तब ग्रेडिन लीली से बुछता है थैंक्स गिविंपर क्या तुम घर जाने वाली हो इनके फ्रेंड्स सब बहार जाने वाले है लीली गहती है कि मैरे कोई भी plans नहीं है लीली class के लिए late हो चुकी थे तो जल्दी जल्दी ready हो रही थे तब इक रेडिन ने आईवी की notebook वहाँ देखी यह notebook पढ़कर उसे बहुत ही अजीब लगा लीली अब उससे distant रहने लग चुकी है तो लीली से यहता है हम दोनों को बात करने चाहिए लीली इस बात को टाल देती है वेती है मैं इस बारे में तुमसे अभी बात नहीं कर सकती है एडिन को फिर गुसा आ गया और वहाँ से चला गया नेकसे में हम देखते है डोनाल की वाइफ उसे उसके स्टूडियो में मिलने के लिए आती है डोनाल अफेसे पैंट करने लग गया है तो बहुत ही वरीड है एक्च्वल में लास्ट टाइम जब डोनाल ने पैंट किया था तो अपनी वाइफ पर वो चीट कर रहा था डोनाल हमेशन न्यूड पैंटिंग से बनाता है तो उसकी वाइफ वरीड है डोनाल कहता है इस वार वैसा कुछ भी नहीं होगा वाइफ के जाने के बाद थोड़ी दिल में वहाँ लिली आई डोनाल ने लिली को ग्रेडियन के साथ देखा था तो कहता है कि तुम कहा थे तुम क्लास में भी नहीं थे और यहाँ भी लेट आई हो लिली इस पर डिस्कुशन नहीं करना जाती थे तो यहाँ से जा रही थे तो डोनाल उससे रोक लेता है वह से कहता है कि कही भी मज जाओ तुम्हारी वज़े से इतने सालों बाद में फिर से पेंटिंग करने लग गया हूँ मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ इसके बाद वो उसे किस करने लग जाता है लिली उसे रोकती है और पेंटिंग के लिए बोस करने के लिए वैठती है यहाँ पर भी डोनाल रुखता नहीं वो इसके साथ intimate होने वाला था तो भी डोर उपर एक नौक आए लिली ने रियलाइज किया कि यह गलत है और वहाँ से होच चली गए इसके बाद हम उसे ग्रेडिन के साथ देख सकते हैं यह जो transition है यह मेरे लिए hard है इसी वज़े से तुम उसे जाए टाइम दो प्लीज मुझे छोड़ कर कही भी मज़ाना ग्रेडिन भी उसे समझ लेता है इसके बाद नेकसे में देखते है कि डोनाल की वाइफ ने लिली को एक राट डिनर के लिए इन्वाइट किया था लिली उसके साथ ग्रेडिन को भी लेकर आई डोनाल को इसके बारे में पता नहीं था तो surprise था जब डोनाल और लिली को अकेले में बात करने के लिए विंडो मिलता है तो डोनाल केता है कि तुम उसे क्यों लेकर आई लिली केती है क्यों क्यों हो मेरा boyfriend है उसकी हाट टोन बहुत ही strict है बीनर टेबल बर भी हम इनकी बीज में awkwardness देख सकते है लिली डोनाल की वाइफ से बुचती है कि आप दोनों कैसे मिले थे डोनाल की वाइफ कहती है मैं डोनाल की क्लास में थे और हमें एक दूसरे से प्यार हो गया यहां पता जलता है डोनाल हर एक लड़की के साथ यही करता है मुवी के फर्स में हमने देखा था कि एक लड़की के साथ intimate होकर उससे उसने break up कर लिया था इस बारे में gradient को पता था इसलिए हो लीली को लेकर productive था जब इनका dinner खतम हो जाता है तो डोनाल की बेटी सो गई थी लीली डोनाल के साथ उसे सुलाने के लिए उसके bedroom में जाते है ये अकेले थे तो डोनाल यही लीली के साथ intimate होना जाता है लीली उसे रेजिस्ट करते है यह थी कि अब हम दोनों की बीज में कुछ भी नहीं है पर ओं मानता नहीं कुछ आवाज जा रहे थे ये सब को सुनाई दिये और डोनाल की बेटी उठ गई उसने इन दोनों को देखा उसे शौक लगा भागते भागते गर से बाहर निकल गई डोनाल की वाइफ और ग्रेडिन ये दोनों भी ये चीज देख लेते हैं वाइफ बेटी की पीछे पीछे गई पर बेटी रोड तक पहुच चुकी थे एक गाड़ी से टकरा कर उसका एक्सिडन्ट हो गया बाइफ गॉर्स ग्रेज वो ज़्यादा हर्ट नहीं हुए डोनाल भी एक्सिडन्ट की हाँ पहुचा तो ग्रेडिन उसे जोर से पंच करता है लिली इन सब चीजों से बहुती डिस्टब हो चुकी थे गर पर आकर सब चीज़े वो फेक देती है वो आईवी की तरह बनना चाहती थी पर उसने रियलाइज क्या है यह सब गलत है जैसे वो नैचरली पहले थी वैसी हो रहना चाहती है राद में फिर ग्रेडिन लिली से मिलने के लिए आता है रहता है जो भी तुम कर रही हो क्या तुम्हें इससे कोई भी फरक पड़ता है लिली उससे कुछ कहने वाले थी तब डोनाल वहाँ पहुँच गया और उसने ग्रेडिन पर हमला कर दिया वो लिली से कहता हम दोनों की बीच में जो भी है मैं ऐसे ही नहीं जाने दे सकता वो लिली को हर्ट करने वाला था तब ग्रेडिन और उसमें फाइट हो गए ये दोनों एक दुसरे को बहुत मारते है दोनाल लिली को लेकर टेरेस तक आ चुका था ये उसे हर्ट करने वाला था तब उसका खुद का ये पैर फिसल गया नीचे गेर कर उसकी डेट हो जाती है इसके बाद कुछ दिन बीच जाते है हम अभी भी देखते हैं ये ग्रेडिन लिली बर नाराज है लिली उसके पास आती है उसे गयती है मेरे टाउन में मैं ज़रा अलग थी लोग मुझे कभी भी एकसेप्ट नहीं करते थे जब मैं यहाँ आई कभी में मुझे किसी ने भी एकसेप्ट नहीं किया उसने आईवी की नोलबुक पढ़ी और उसके जैसी वो बनना चाती थी जब वो उसकी तरह बन गे तो लोग उसे एकसेप्ट करने लगे ग्रेडिन से कहती है कि आव वो मैं नहीं जाती वो सब गलत था वो जैसी है वो अपने आपको अब एकसेप्ट कर चुकी है वो कहती है कि आप मैं जा रही हो वो जाते जाते कहती है कि तुम बिलिव करो या ना करो पर मैं तुमसे बहुत प्यार कर दियू क्रेडिन भी उसे समझ लेता है और उसे माफ कर देता है इनके बीच में फिर से उनकी रिलेशनशिप सही हो चुकी है इसी तरीके से यह मोवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दिजिएगा मैं बहुत सारी मोवीज लेकर आता है तो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल नोट विशन आए गोंदबर में मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे